Odisha के बालासोर में शुक्रवार शाम को बड़ा ट्रेन हादसा हो गया। सोलह महीने बाद यह दूसरा सबसे बड़ा रेल हादसा है। साल भर पहले दो हज़ार बाईस में पश्चिम बंगाल में रेल हादसा हुआ था, जिसमें एक लोकल ट्रेन पटरी पर से उतर गई थी। अब Odisha के बालासोर जिले में शुक्रवार को तीन ट्रेनों की टक्कर हो गई। हादसा बहनागा स्टेशन के पास हुआ, जहां हावड़ा एक्सप्रेस, कोरोमंडल एक्सप्रेस और मालगाड़ी की टक्कर हो गई। ये हादसा इतना भयानक था कि रेल की कई बोगियां पूरी तरह से तबाह हो गई हैं। वहीं एक बोगी घटनास्थल से कुछ दूरी पर जाकर गिरी है, जिससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि टक्कर कितनी ज़बरदस्त थी। हादसे में पंद्रह बोगी पटरी से उतरी है, सात बोगियां पूरी तरह पलट चुकी हैं। इस रेल हादसे में मौत का सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है। अब तक दो सौ नब्बे से ज़्यादा मौत हो चुकी है और घायलों की संख्या हज़ार से पार हो चुकी है। इसी बीच ट्रेन हादसे का कारण भी सामने आया है। शुरुआती जांच में सिग्नल फेल होने की वजह बताई जा रही है। अभी भी दुर्घटनाग्रस्त बोगियों में राहत और बचाव कार्य चल रहा है। अधिकारियों ने बताया कि Odisha के बहनगाबा बाजार में हावड़ा से बेंगलुरु जा रही हावड़ा एक्सप्रेस के कई कोच शुक्रवार शाम करीब सात बजे पटरी से उतर गए और साथ वाले ट्रैक पर जा गिरे। इसी दौरान उस ट्रैक पर शालीमार चेन्नई सेंट्रल कोरोमंडल एक्सप्रेस आ गई और पलटे डिब्बों से टकरा गई। इससे कोरोमंडल के कई डिब्बे पटरी से उतर गए और बगल के ट्रैक से गुजर रही मालगाड़ी से टकरा गए। मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने यात्रियों को निकालना शुरू किया। बाद में एन डी आर एफ, राज्य सरकार और वायुसेना ने बचाव और राहत कार्य शुरू किया। रेल मंत्री ashwini vaishnaw, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने घटनास्थल का दौरा किया और राहत और बचाव कार्यों का जायजा लिया। इस घटना को मद्देनजर रखते हुए प्रधानमंत्री narendra modi खुद Odisha जाएंगे। इस घटना पर कई नेताओं और सेलेब्स ने शोक जताया है। वहीं हादसे के बाद रेल मंत्रालय ने मुआवजे का ऐलान किया है। रेल मंत्री ashwini vaishnaw ने मृतकों के परिजनों को दस लाख रुपए, गंभीर रूप से घायलों के लिए दो लाख रुपए और मामूली चोटों वालों के लिए पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की। वहीं तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने ऐलान किया है कि घटना में तमिलनाडु के प्रत्येक मृतक के परिवार को पाँच लाख रुपए और घायलों को एक एक लाख रुपए तमिलनाडु सरकार द्वारा दिए जाएंगे। वहीं पीएम मोदी ने हादसे पर दुख जताते हुए P M national relief fund से मृतकों को दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए का मुआवजा देने का ऐलान किया है।
दुर्घटना स्थल पर राहत और बचाव कार्य अभी भी चल रहा है। सभी नज़दीकी अस्पतालों को अलर्ट पर रखा गया है। एन डी आर एफ की छह टीमें, एस डी आर एफ की चार टीमें, रैपिड एक्शन फोर्स की टीमें, पंद्रह फायर विभाग की टीमें, तीस डॉक्टर, दो सौ पुलिसकर्मी और साठ के करीब एम्बुलेंस घटनास्थल पर मौजूद है। हादसे के चलते खड़गपुर डिवीजन के हावड़ा चेन्नई रूट से गुजरने वाली अट्ठारह लंबी दूरी की ट्रेनें कैंसिल कर दी गई है। हादसे के चलते Odisha और तमिलनाडु में एक एक दिन के शोक का ऐलान किया गया है। तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन, शिवशंकर और अनबिल महेश भी Odisha में घटनास्थल का दौरा करने के लिए रवाना हो गए हैं। हादसे के बाद बालासोर में अस्पतालों के बाहर लोगों की भारी भीड़ है। काफ़ी संख्या में लोग रक्तदान के लिए अस्पताल पहुंचे हैं। साथ ही राहत और बचाव कार्यों में भी स्थानीय लोग मदद कर रहे हैं। सेना भी राहत कार्यों में जुटी हुई है। बालासोर ट्रेन हादसे के लिए अहम हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं।